Chocolate mommy से मैं सीमा धावाई आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बुधवार की कहानी सुनाने जा रही हूँ। अगर आप बुधवार का व्रत करते हैं तो बुधवार के व्रत की कहानी जरूर सुननी चाहिए। तो कहानी है, एक बार एक गरीब माँ बेटी थी। वो रोज गणेश जी का पूजन किया करती थी। माँ रोज अपनी बेटी को कुंवारी केवड़ी का गोबर लाने के लिए भेज देती। तब फिर गोबर से वो आंगन को अच्छे से लीपती, फिर दीपक जलाती, गुड़ या जो भी उनके पास सामग्री मीठा होता वो रख देती। गणेश जी के मिट्टी के गणेश जी बनाती और पूजन करती और रोज एक टाइम खाना खाती थी। इस तरह जब उनको कंवारी केवड़ी का गोबर नहीं मिलता तो वो उस दिन पूरे दिन भूखी रहती थी। इस तरह उनके कई दिन निकल गए, इस तरह सालों निकल गए। रोज वो अपनी बेटी को कुंवारी केवड़ी का गोबर लाने के लिए भेज देती थी। बेटी को कभी गोबर मिल जाता और कभी नहीं मिलता। एक दिन की बात है, उनके गांव में गणेश जी का मेला भरा था। तो बेटी ने माँ से कहा कि माँ, पूरा गांव गणेश जी का मेला देखने गया है, तो मैं भी गणेश जी का मेला देखने जाऊंगी। माँ ने कहा, बेटी मेरे पास तो तुझे देने के लिए कुछ है ही नहीं, तुम मेले में क्या खरीदोगी, क्या खाओगी? बेटी ने कहा, माँ कोई बात नहीं, आप आटे को सेक कर उसमें थोड़ा सा घी, तेल या गुड़ मिला के मुझे पांच लड्डू बना के दे दो। माँ ने वैसे ही किया। माँ ने आटे को तेल में सेक लिया और उसमें गुड़ मिलाकर उसके पांच लड्डू बनाकर अपनी बेटी को दे दिया। बेटी लड्डू लेकर गांव के बाहर जहां गणेश जी का मंदिर था, वहां जहां मेला भरा हुआ था, वहां चली गई और बेटी ने वो पांच लड्डू गणेश जी के सामने रख दिए। सुबह से दोपहर, दोपहर से शाम हो गई। धीरे धीरे कर कर सारे अपने गांव की ओर वापस लौट रहे थे, लेकिन वो जो बेटी थी, वो लड़की थी, वो वहीं बैठी रही। गणेश जी को लगा अंधेरा होने वाला है और ये बच्ची अभी तक घर नहीं गई है। तो गणेश जी ने बेटी से कहा कि बेटी तुम अपने घर जाओ, रात होने वाली है, अंधेरा पड़ गया है, यहाँ जंगली जानवर आ जाते हैं। तो लड़की बोली, गणेश जी भगवान, मैं आपके लिए पांच लड्डू लाई थी, लेकिन ये तो वैसे की वैसे ही पड़े हुए हैं, आपने तो इसका भोग ही नहीं लगाया है, मैं घर कैसे जाऊं? गणेश जी ने कहा, नहीं बेटा, ऐसे ही होता है, सब यहीं प्रसाद रखकर ऐसे ही ले जाते हैं। वो बोली, नहीं, मेरी माँ ने पांच लड्डू बना के दिए थे, आप इनका प्रसाद ग्रहण करो। गणेश जी ने पांचों लड्डू सूंड में डाल लिए और फिर कहा, ठीक है, मैंने प्रसाद खा लिया है, अब तुम घर जाओ।
लड़की बोली, गणेश जी भगवान, आपने ये क्या किया? आपने तो सारे लड्डू खा लिए। अब मैं घर अपनी माँ के लिए प्रसाद क्या लेके जाऊंगी और मैं तो सुबह से भूखी हूँ, मैं क्या खाऊंगी? गणेश जी भगवान ने उसे पांच घी के बहुत काजू बादाम डले हुए लड्डू दिए और कहा, लो अब जाओ। लड़की ने एक लड्डू खाया, बाकी चार लड्डू वो अपनी झोली में डाल ली। और गणेश जी भगवान ने कहा, अच्छा तुम जा रही हो, तुम अपने लिए कुछ वर मांग लो, तुम्हें कुछ चाहिए वो चीज मांग लो। लड़की बोली, हे गणेश जी भगवान, आप सबसे पहले तो मुझे कंवारी केवड़ी दे दीजिए, क्योंकि मेरी माँ रोज मुझे कंवारी केवड़ी का गोबर लेने के लिए भेज देती है। पड़ोस में कभी तो मुझे गोबर मिल जाता है, कभी नहीं मिलता, और जिस दिन नहीं मिलता है उस दिन मैं और मेरी माँ दोनों भूखी रहते हैं। गणेश जी भगवान ने कहा, ठीक है, तुम्हारी इच्छा पूरी हो जाएगी, और कुछ मांग लो। फिर उसने कहा, मेरे पास भाई नहीं है, मुझे एक भाई दे दो ताकि मैं अपने भाई के साथ खेलती रहूं, और मेरी बहुत ही पुरानी और टूटी हुई मेरी माँ और पुरानी सी झोपड़ी में रहते हैं, हमें एक छोटा सा मकान दे दो। गणेश जी भगवान ने कहा, ठीक है, जब तुम यहाँ से निकलो तो थोड़ी दूर जाने के बाद कहना गोदावरी आ जाओ। ऐसा कहने पर तुम्हारे पास कंवारी केवड़ी आ जाएगी। थोड़ी दूर आगे जाने पर तुम कहना भैया आ जाओ, तो तुम्हारी चट्टी उंगली पर तुम्हारा भाई हाथ पकड़ लेगा और तुम्हारा घर भी जो झोपड़ी है वो मकान में बदल जाएगा। इस तरह वो लड़की थोड़ी दूर चल दी। चलने के बाद उसने आवाज लगाई, गोदावरी आ जाओ, तो पीछे उसके कंवारी केवड़ी धीरे धीरे चलने लगी। उसने मुड़कर देखा तो सच में एक केवड़ी उसके पीछे पीछे आ रही थी। थोड़ी दूर आगे जाने पर उसने कहा, हे मेरे भाई, मेरे साथ आ जाओ। तो तुरंत उसके चिट्टी उंगली को एक छोटे से बच्चे ने पकड़ लिया। उसने देखा तो सच में एक छोटा सुंदर सा भाई उसके साथ चल रहा था। जब वो घर पहुंची तो उसका घर था ही नहीं, वहां तो एक बहुत सुंदर नौखंडी मकान बन गया था। उसकी माँ चबूतरे पे बैठी अपनी बेटी का इंतजार कर रही थी। उस बेचारी माँ को तो पता ही नहीं कि वह जो झोपड़ी जिस मकान में वह जिस चबूतरे पे वह बैठी है वो तो एक नौखंडी महल में बदल गया है। जैसे ही उसने अपनी बेटी को देखा तो माँ बोली, बेटा पूरा गांव वापस आ गया, तुम्हें इतनी देर कैसे लग गई, मुझे तुम्हारी चिंता हो रही थी। बेटी ने सारी बात अपनी माँ को बता दी और बताया, देखो माँ, गणेश जी भगवान ने मुझे कंवारी केवड़ी दी है और साथ में मुझे एक छोटा सा भाई भी दिया है, और देखो ना तुम जिस मकान में बैठी हो वो कितना सुंदर महल में बदल गया है। माँ ने देखा तो बोली, हाँ बेटा सच में, मैंने तो देखा ही नहीं ये कब महल में बदल गया।
तो फिर वो आराम से अपना दिन निकालने लगे। वो कंवारी केवड़ी दो पोठा करती थी, दो तरह के गोबर करती थी। एक बार तो वो गोबर करती थी और दूसरी बार वो सोने का बिस्कुट करती थी। इस तरह से उनके दिन बहुत आराम से निकलने लगे। लेकिन जो पड़ोस में जो पड़ोसन थी, जिसके यहाँ वो लड़की रोज गोबर लेने जाती थी, वो कई दिनों तक जब वो लड़की गोबर लेने नहीं गई तो पड़ोसन को चिंता हुई। पड़ोसन देखने आई, देखा तो रातों रात इनका घर इतना सुंदर महल में कैसे बदल गया और ये लोग इतने अमीर कैसे हो गए। वो उनसे पूछने आई। तब बहुत सीधे मन की वो दोनों माँ बेटी थी, उन्होंने सारा सब कुछ बता दिया। तभी उसी समय वो जो केवड़ी थी उसने सोने का बिस्कुट दिया। अब उसकी आंखें चमक गई। उसे लगा कि ये क्या, उसने जाके राजा से शिकायत कर दी। राजा से बोली, राजा जी, वो बुढ़िया के पास एक ऐसी केवड़ी है जो दो तरह के गोबर करती है। एक गोबर तो वो गोबर करती है और दूसरा वो सोने का बिस्कुट करती है। वो केवड़ी तो आपके महल में होनी चाहिए, वो तो आपके महल की शोभा बननी चाहिए। राजा ने तुरंत अपने दरबारी भेजकर डोकरी को बुलवाया और कहा, बुढ़िया, ये जो कंवारी, ये जो केवड़ी है, ये आज से राज दरबार में रहेगी। बुढ़िया ने कहा, कोई बात नहीं राजा जी, मैं पहले भी अपने दिन गुजार लेती थी, अभी भी गुजार लूंगी। राजा ने वो जो केवड़ी थी जो सोने का गोबर करती थी, उसे अपने राज महल में जिस भवन में वो राजा रानी सोते थे उसमें बांध दिया और राजा ने आज्ञा दी कि इसे चारा नहीं, इसे काजू बादाम ऐसी बढ़िया बढ़िया चीजें खिलाओ ताकि ये ज्यादा सोने के बिस्कुट दे। दरबारियों ने वैसे ही किया। अब कंवारी जो केवड़ी थी उसने काजू बादाम जो राजा के महल में जो अच्छे अच्छे पकवान थे वो खाए थे, तो उसे पतला पतला बहुत सारा उसने गोबर कर दिया और इतना कर दिया उसकी बदबू पूरे महल में फैल गई। रानी ने कहा, राजा जी आप ये क्या ले आए हैं? ये कोई सोने के बिस्कुट नहीं दे रही है, इसने तो गोबर करा है और जिससे पूरे महल में बदबू हो गई है और दरबारी उसे उठा रहे हैं, लेकिन फिर भी वो गोबर बढ़ता ही जा रहा है, खत्म ही नहीं हो रहा है। आप तो इसे तुरंत उस बुढ़िया को वापस दे दो। राजा ने बुढ़िया को बुलवाया और कहा, बुढ़िया तू कोई जादूगरनी है जो तेरे यहाँ तो ये सोने के बिस्कुट देती है और मेरे यहाँ इसने गोबर किया, वो भी इतना बदबू वाला, और अभी तक भी उसको उठा रहे हैं, अभी भी वो गोबर बढ़ता ही जा रहा है। बुढ़िया ने कहा, मेरे ऊपर तो मेरे गणेश जी टूटे हैं, मैं क्या बताऊं आपको राजा जी, मैं कोई जादूगरनी नहीं हूं। तभी राजा ने जो केवड़ी थी उस बुढ़िया को पकड़ा दी। जैसे ही बुढ़िया ने उस केवड़ी के सिर पर हाथ रखा तभी उसने एक सोने का बिस्कुट दिया। राजा ने अपनी आंखों से देखा केवड़ी ने जो सोने का बिस्कुट दिया। राजा ने कहा, ठीक है, तुम ये ले जाओ, लेकिन जब तुम दरबार से बाहर जाओ तो पूरे गांव में कहना कि मुझे मेरे राजा जी टूटे हैं, मुझे तो राजा ने ये केवड़ी दी है जो सोने का बिस्कुट करती है। बुढ़िया बोली, राजा जी मैं ऐसा कभी नहीं करूंगी, आप चाहे मुझे दंड दें, सजा दें, फांसी दें, आप टूटो तो अपने दरबारियों पे, अपनी दासी पे, अपने नौकरों पे और अपनी रानी पे। मुझे तो मेरे गणेश जी भगवान टूटे हैं और मैं यही बोलूंगी कि मेरे गणेश जी भगवान मुझ पे टूटे हैं। हे गणेश जी भगवान, जैसा आप उस बुढ़िया पे टूटे, जैसे सबके ऊपर टूटना, कहने वाले को, सुनने वाले को, हुकारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। गणेश जी गणेश जी गणेश जी गणेश जी गणेश जी गणेश जी गणेश जी, इस प्रकार 7 बार गणेश जी का नाम बोले।